चलिए आप लोगों को दिखाता हूँ फिर से गाइस किस प्रकार से दवा का छिड़काव हो रहा है। सो गाइस फाइनली जो है खेतों में छिड़काव हो चुका है दवाइयों का। एक यही दवा टंगी हुई है पन्नी की, यही लेने आए थे। Hi guys, welcome to my new blog. तो गाइस स्वागत करता हूँ आप सभी का फिर से एक नए ब्लॉग में। जैसा कि आप सभी लोगों ने मेरा पिछला वीडियो देखा होगा गाइस, तो हम लोग खेत की सिंचाई कर रहे थे। सो गाइस खेत की सिंचाई करने में तीन दिन लगा था, बट हम दो दिन का ब्लॉग आप लोगों को दिखाए थे। और फिर से आज आए हैं दवा का छिड़काव करने के लिए गाइस खेतों में। सो गाइस आप सभी लोगों ने मेरा खेत जो है ऑलरेडी देखा है, तो हम लोग डायरेक्टली जो है अपना दवा का छिड़काव ऊपर वाले खेत से ही करेंगे। और अभी बड़े भाई छिड़काव कर रहे हैं और जैसा कि आप सभी को मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। सो गाइस जैसा आप सभी लोग देख पा रहे हैं, वो भाई जो है हमारा, जो मुझसे बड़ा है, वो खेत की जो है खेत में दवा का छिड़काव कर रहा है और बगल में पापा हैं। और इस साइड में ये जो बैठा है मेरा छोटा भाई है। और देख सकते हैं इस इस तरफ जो है ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है और इसी तरफ बचा हुआ है गाइस थोड़ा सा ऊपर वाला खेत बस होने ही वाला है, थोड़ा सा और छिड़काव करना है इस साइड में, जैसा कि आप सभी लोग देख पा रहे हैं। और इस साइड में फाइनली हो चुका है पूरा छिड़काव। सो गाइस कुछ इस प्रकार से दवा का छिड़काव होता है खेतों में। मोस्टली गेहूं के खेतों में हम लोग इस तरह से छिड़काव करते हैं और धान के भी खेतों में इसी प्रकार होता है, देख सकते हैं। गाइस फाइनली हम लोग आ गए हैं नीचे वाले खेतों में और नीचे वाले खेतों में आ गए हैं, और जो कि जो बीच वाला खेत है उसमें सरसों की बुआई होती है। सो गाइस हम लोग सरसों के खेतों में जो है दवा का छिड़काव नहीं करेंगे, क्योंकि मोस्टली क्या है गाइस कि ओनली जो है गेहूं को छोड़ करके बाकी सभी पौधों को ये नष्ट कर देता है ये दवा। तो हम लोग गेहूं के खेतों में ही सिर्फ इसको छिड़काव करेंगे। अगर सरसों के खेतों में करेंगे गाइस तो सरसों वाला खेत जो है पूरा नष्ट हो जाएगा। तो हम लोग ऊपर वाले खेतों से डायरेक्टली आ गए हैं नीचे वाले खेतों में, तो यहाँ पे नीचे वाले खेत में छिड़काव करेंगे दवा का।
और चलिए आप लोगों को दिखाता हूँ फिर से गाइस किस प्रकार से दवा का छिड़काव हो रहा है। उसके बाद हम लोग चलेंगे घर, और जो कि आधा से ज़्यादा अब हो चुका है क्योंकि इसमें ज़्यादा समय नहीं लगता है गाइस। सो गाइस देख सकते हैं आप सभी लोग, ये छिड़काव किया जा रहा है। ये हमारे भाई जो है छिड़काव कर रहे हैं। हम लोग आ गए हैं नीचे वाले खेतों में। ऊपर वाला खेत देख सकते हैं, वो जो पेड़ दिख रहा है छोटा सा, वो है ऊपर वाला खेत। वहाँ से आप लोगों को आगे दिख रहा होगा सरसों वाला खेत। सो गाइस आप सभी लोग देख पा रहे हैं वो सरसों वाला खेत जो है उसमें हम लोग छिड़काव नहीं किए हैं और सिर्फ गेहूं के खेतों में होता है, ताकि जो गेहूं के खेतों में जितना भी खरपतवार रहे सब निकल जाए। तो गाइस इतना इस साइड में जो गेहूं का खेत दिख रहा है ये हो चुका है, और गेहूं के खेत में जितने भी सरसों वगैरह होते हैं सभी नष्ट हो जाते हैं। तो सरसों के खेत में नहीं डालते, नहीं तो सरसों का भी पौधा जो है नष्ट हो जाएगा। तो हम लोग अभी बीच में पहुँचे हुए हैं, बीच में छिड़काव हो रहा है। और इस साइड में देखें तो इतना बचा हुआ है गाइस, इस साइड में अभी थोड़ा सा है, कंप्लीट हो जाएगा थोड़ी ही देर में। जो कि गाइस हम लोग स्टार्ट किए थे जो है बारह बजे और अभी बजने वाले हैं दो, तो मान के चलिए साढ़े तीन से चार घंटे लग जाएंगे। और इस साइड में अभी नहीं हो पाया, इतना बचा हुआ है, इसमें लगभग एक घंटा लगेगा। और इस साइड में फाइनली हो चुका है, जो कि आप लोग ये वाला गेहूं का खेत देख पा रहे हैं, इतना इस साइड में हो चुका है। बीच में सरसों वाले में हम लोग नहीं छिड़काव किए हैं और ऊपर जो आप लोगों को दिख रहा है वहाँ पे छिड़काव किए हैं। तो गाइस अब छिड़काव हो जाता है, उसके बाद मिलते हैं आप सभी लोगों से। इतना छिड़काव जो है हो चुका है, बस थोड़ी ही देर में हो जाएगा, तो उसके बाद आप लोगों से मिलते हैं। और गाइस ये जो गेहूं का खेत आप लोग देख पा रहे हैं कितना अच्छा हो गया है जब से हम लोग सिंचाई किए हैं। आप सभी लोगों को पास से थोड़ा दिखाता हूँ, आप लोग देख सकते हैं जब से हम लोग सिंचाई किए गाइस तब से जो है गेहूं का पौधा काफ़ी अच्छे से हरा भरा हो गया है, देख सकते हैं। ये जो आप लोग गड्ढा देख पा रहे हैं गाइस, इसी में से हम लोग पानी लेकर के अभी यूज़ कर रहे हैं छिड़काव के लिए, क्योंकि हैंडपम्प है, हैंडपम्प तो है गाइस बट काफ़ी दूर है, नदी के पार हैंडपम्प एक दो है। जो पीपल का पेड़ दिख रहा है गाइस, जो पीपल का पेड़ है गाइस, वहाँ पे एक हैंड पंप है, वहाँ पे एक हैंड पंप है, बट गाइस उतनी दूर से पानी लाना काफ़ी समय लग जाएगा, वहाँ से पानी लाने में काफ़ी समय लग जाएगा। तो हम लोग ये इसी गड्ढे का पानी यूज़ कर रहे हैं जो कि काफ़ी गंदा है, लेकिन क्या किया जाए गाइस, यूज़ किया जाता है। सो गाइस चलिए अब दवा का छिड़काव हो जाता है तो उसके बाद मिलते हैं आप सभी लोगों से। बस थोड़ा सा बचा हुआ है और वो भी कंप्लीट हो जाए, उसके बाद हम लोग चलेंगे घर। और आप लोगों से अब मिलूँगा जो है बाद में। ये खेत का छिड़काव हो जाता है, जो है दवा का छिड़काव खेत में हो जाता है, उसके बाद मिलते हैं आप सभी लोगों से। बस थोड़ा सा बचा हुआ है गाइस, उसके बाद आप लोगों से मिलते हैं। सो गाइस फाइनली जो है खेतों में छिड़काव हो चुका है दवाइयों का और अब हम लोग घर पे चल रहे हैं गाइस। फाइनली जो है छिड़काव हो चुका है, अब घर पे मिलते हैं आप सभी लोगों से। एक यही दवा टंगी हुई है पन्नी की, यही लेने आए थे, ये इसी को ले, उतार लेते हैं। उतार लिए दवा को और गाइस चलिए घर पे मिलते हैं। दवा का छिड़काव फाइनली हो चुका है। हम लोग 12 बजे स्टार्ट किए थे, अभी गाइस 3 बज रहे हैं, लगभग 3 घंटे लग चुके हैं। ज़्यादा समय नहीं लगा छिड़काव करने में जितना सिंचाई में लगा था। तो फाइनली छिड़काव हो चुका है। अब आप लोग, आप सभी लोगों से घर पे मिलता हूँ गाइस। सो गाइस नाव आ चुकी है, अभी तक नहीं थी नाव, तो हम लोग नाव पे बैठ चलते हैं और निकलते हैं बैठ के घर की ओर गाइस। उस पार उतर जाएंगे तो उस पार से हम लोगों का गांव बस जस्ट पास में ही है, हम लोग चले जाएंगे गाइस। तो चलिए चलते हैं नाव पे बैठ करके। सो गाइस फाइनली हम लोग घर पे आ चुके हैं और खाना वगैरह कर लिए गाइस। और अभी आया था छत पे टहलने के लिए वैसे, क्योंकि मौसम कुछ इस प्रकार का है गाइस, तो ठंड भी ज़्यादा है, कहीं निकलने का मन भी नहीं कर रहा है। और गाइस हम लोग जो है तीन जो है तीन बजे वहाँ बंद किए थे दवा का छिड़काव जो है हम लोग 12 बजे स्टार्ट किए, 3 बजे ख़त्म हुआ और 3 बजे तक फाइनल हो गया था गाइस। और उसके बाद जो है हम लोग चार बज रहे हैं अभी, घर पे आ चुके हैं, खाना वगैरह खा लिए हैं। और मौसम आजकल गाइस कुछ क्लाउडी है, एकदम बादल छाए हुए रहते हैं और सुबह से एकदम शाम तक एक जैसा मौसम बना रहता है, एक समान। और अभी आप लोगों को दिखाता हूँ मैं, और वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक करना। चलिए आप लोगों को यहाँ का मौसम दिखाता हूँ, नज़ारा। उसके बाद हम लोग कहीं घूमने के लिए चलते हैं गाइस। चलिए आप लोगों को यहाँ का नज़ारा एक बार दिखाता हूँ, कैसे मौसम बना रहता है सुबह से एकदम शाम तक एक जैसा माहौल बना रहता है गाइस। एक पूरा ग्रे ग्रे एकदम लगा रहता है मौसम और ठंड भी काफ़ी होती है। जैसा कि आप सभी लोग देख पा रहे हैं कुछ इस प्रकार का मौसम हुआ है अभी और ठंड का मौसम है, सुबह से शाम तक ऐसे ही मौसम रहता है, देख सकते हैं आप सभी लोग। सो गाइज़ आज का व्लॉग यहीं तक रहेगा। मिलते हैं आप सभी लोगों से किसी नेक्स्ट वीडियो में। और वीडियो पसंद आए गाइज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें गाइज़, और वीडियो में एक अच्छा सा प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर दें। और मिलते हैं आप सभी लोगों से किसी नेक्स्ट व्लॉग में गाइस, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat guys, bye bye.